नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका अपना उत्तर प्रदेश बुलेटिन में। रुक करेंगे उत्तर प्रदेश की तमाम खबरों की तरफ। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शुक्रवार को गोरखपुर में दलित परिवार के घर खाना खाया और तय कार्यक्रम के मुताबिक योगी आदित्यनाथ दोपहर बाद झुमिया गेट स्थित फर्रुख गोरखपुर फर्टिलाइजर पहुंचे और यहां वो पार्टी के कार्यकर्ता दलित अमृतलाल भारती के घर गए और खाना खाया। और CM योगी ने इस दौरान प्रदेश और देशवासियों के साथ-साथ पार्टी के कार्यकर्ताओं का मकर संक्रांति की शुभकामनाएं भी दी। और योगी आदित्यनाथ ने कहा कि केंद्र की योजनाओं का लाभ यूपी के परिवारों को मिला है। गैस सिलेंडर, बिजली, आयुष्मान भारत योजना, मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना का लाभ भी मिला और कोरोना महामारी के दौरान फ्री में टेस्ट, उपचार और राशन की व्यवस्था भी की गई है और वैक्सीन में उपलब्ध भी कराया जा रहा है। और वहीं डबल इंजन के सरकार का ये डबल डोज है और महीने में दो बार राशन फ्री दे रहे हैं। और यही समता मूलक समाज की स्थापना का भ्रष्टाचार मुक्त समाज और सुशासन का हिस्सा है। और BJP अपने इसी मिशन को लेकर आगे बढ़ी है। और मकर संक्रांति के मौके पर सभी को धन्यवाद और वहीं दलित कार्यकर्ताओं को धन्यवाद कि उन्होंने खिचड़ी के मौके पर मुझे खाने पर आमंत्रित किया। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी के कई नेता शुक्रवार को समाजवादी पार्टी में शामिल हुए और सपा में स्वामी प्रसाद मौर्य, धर्म सिंह सैनी, ब्रजेश प्रजापति, भगवती प्रसाद सागर, मुकेश वर्मा, रोशन लाल वर्मा, विनय शाक्य, अपना दल के चौधरी अमर सिंह, यूसुफ अली, नीरज मौर्य, हरपाल सैनी शामिल हो रहे थे। और वहीं इसके साथ ही बलराम सैनी, राजेंद्र प्रताप सिंह पटेल, अयोध्या प्रसाद पाल, बंशी सिंह पहाड़िया, अमरनाथ सिंह मौर्य, प्रदीप चौधरी पार्टी में शामिल हुए। और मंत्री पद छोड़ने वाले दारा सिंह चौहान अलग से 16 जनवरी को अपने समर्थकों के साथ सपा की सदस्यता लेंगे। और यूपी में लगी आचार संहिता के बीच वर्चुअल रैली के माध्यम से ये सभी नेता आज सपा में शामिल हुए और इस रैली में सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव भी मौजूद रहे। और तमाम नेताओं के पार्टी में शामिल होने के बाद स्वामी प्रसाद मौर्य ने अखिलेश यादव का पगड़ी पहनाकर सम्मान भी किया। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है और राज्य में सात चरणों में चुनाव होंगे और उधर नेताओं के दल बदल का दौर जारी है। यूपी चुनाव से पहले BJP के नेता पार्टी छोड़कर जा रहे हैं और पार्टी के कई चेहरे चेहरों ने इस्तीफा भी दे दिया है। और इस बीच पार्टी छोड़कर जाने वाले नेताओं पर तंज कसते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि वंशवाद और परिवार की राजनीति करने वाले सामाजिक न्याय की लड़ाई लड़, नहीं लड़ सकते। और उन्होंने आगे कहा कि समाजवादी पार्टी की सरकार ने पांच साल में सिर्फ अठारह हजार आवास दिए, गरीबों की जमीनों मकानों पर कब्जा करना अगर सामाजिक समरसता है तो मैं उसका विरोध करता हूं। और सीएम ने आगे कहा कि सामाजिक न्याय की लड़ाई का अर्थ है समाज के हर तबके को शासन की योजनाओं का लाभ मिले और उनके साथ सामाजिक आर्थिक भेदभाव ना हो। और इसके अलावा आपको बता दें कि अब तक BJP से करीब 14 लोगों ने इस्तीफा दिया और अधिकतर समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए। और इस्तीफा देने वालों में स्वामी प्रसाद मौर्य, धर्म सैनी और दारा सिंह चौहान समेत कई विधायक हैं। और CM योगी से पहले कैबिनेट मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह ने भी पार्टी छोड़कर जाने वाले नेताओं से सवाल किया था। उन्होंने कहा कि पार्टी छोड़ने वालों ने पाँच साल तक मलाई खाई, लेकिन कैबिनेट की कमेटियों में कभी दलितों और पिछड़ों को मुद्दा नहीं उठाया। और उन्होंने भी सपा पर सवाल करते हुए कहा कि ये नेता जिस पार्टी में जा रहे उनकी सरकार में भी मुस्लिम और यादवों को छोड़कर किसी दलित और पिछड़े का कल्याण हुआ है क्या? और सिंह ने यह भी कहा कि इन सभी लोगों के या तो टिकट कटने वाले थे या इनकी सीटें बदलने के लिए कहा गया था, जिसकी वजह से लोग पार्टी छोड़ रहे हैं। और उन्होंने दावा किया कि 10 मार्च को जब परिणाम आएंगे तो पार्टी 300 से ज़्यादा सीटों पर जीत दर्ज करेगी। यूपी में विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी के कई नेता शुक्रवार को समाजवादी पार्टी में शामिल हुए और इस दौरान सपा कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए धर्म सिंह सैनी ने कहा कि अगर कोविड के प्रतिबंधन ना होते तो 10 लाख से ज्यादा लोगों की रैली करके अखिलेश यादव का स्वागत किया जाता। और उन्होंने अखिलेश को साल 2022 में यूपी का मुख्यमंत्री और साल 2024 में देश का प्रधानमंत्री बनाने की बात कही है। और वहीं पूर्व कैबिनेट मंत्री मौर्य ने कहा कि आज का दिन भारतीय जनता पार्टी के अंत का इतिहास लिखने जा रहा है। और मौर्य ने कहा कि आज BJP के बड़े नेता जो कुंभकर्णी नींद सो रहे थे, जिनको कभी नेताओं, विधायकों और सांसदों से बात करने का वक्त नहीं मिलता था, आज उनकी नींद खराब हो चुकी है और उनकी नींदें नहीं आ रही हैं। और मौर्य ने आगे कहा कि BJP के कुछ लोग कहते हैं कि पाँच साल तक इस्तीफा क्यों नहीं दिया, कुछ लोग ये भी कहते हैं कि बेटे के चक्कर में BJP छोड़ी। मैं ऐसा लोगों से कहना चाहता हूं कि BJP के लोगों ने दलितों, पिछड़ों, अल्पसंख्यकों और मजलूमों की आंख में धूल झोंककर सत्ता हासिल की थी। और उन्होंने दावा किया कि पिछले चुनाव में दावा किया जा रहा था कि या तो केशव प्रसाद मौर्य या तो स्वामी प्रसाद मौर्य सीएम होंगे, लेकिन पहले तो गाजीपुर से नेता को सीएम बनाने की कोशिश की गई और फिर गोरखपुर के नेता को सीएम बना दिया गया और सरकार पिछड़े लोग बनाए और मलाई अगड़े खा रहे हैं। और मौर्य ने कहा कि आज के बाद ऐसी आंधी चलेगी जिससे BJP के परखच्चे उड़ जाएंगे।